हेलो विवेकियंस, हिंदी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। मैं आपकी सोनाली मैम, कक्षा तीसरी की अध्यापिका। तो बच्चों, हिंदी के पिछले सेशन में हमने पढ़ा था।
अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। आशा करती हूँ आपने इन शब्दों का अभ्यास बहुत अच्छे से किया होगा।
तो आज हम पढ़ेंगे भाषा की पहचान, क्रिया। आज हम पढ़ेंगे क्रिया और जानेंगे कि क्रिया होती क्या है। तो आइए पुस्तक में दी गई इन पंक्तियों को पढ़कर समझते हैं। लेखक ने नीम के एक पेड़ पर चप्पलों का बंडल रख दिया। दोबारा पढ़ते हैं। लेखक ने नीम के एक पेड़ पर चप्पलों का बंडल रख दिया। इस वाक्य में रख दिया शब्दों से काम के करने का पता चल रहा है। अब लेखक ने क्या किया? लेखक ने नीम के पेड़ पर चप्पलों का बंडल रख दिया। तो रख दिया क्या है? कोई काम है जो वो कर रहा है। तो बच्चों, जिस शब्द से किसी काम के करने या होने का पता चलता है उसे क्रिया कहते हैं। जिस शब्द से किसी काम के करने या होने का पता चलता है उसे क्रिया कहते हैं। आइए पुस्तक में दिए गए कुछ उदाहरण को पढ़ते हैं और समझते हैं। तो पहला उदाहरण है, खुशी पढ़ती है। अब खुशी क्या कर रही है? खुशी पढ़ती है। तो यहाँ पे क्रिया क्या हुई? पढ़ती है। विजय दौड़ रहा था। विजय क्या कर रहा था? कौन सा काम कर रहा था? दौड़ रहा था। तो यहाँ पर क्रिया क्या हुई? दौड़ रहा था। प्रिया नाच रही है। प्रिया क्या कर रही है? नाच रही है। तो यहाँ पे क्रिया शब्द क्या हुई? नाच रही है। तो बच्चों, दोबारा से पढ़ेंगे। जिन शब्दों से काम के करने या होने का पता चलता है उसे हम क्रिया कहते हैं। तो बच्चों, आइए कुछ चित्र देखकर क्रिया शब्दों का अभ्यास करते हैं। पहला चित्र है। अब आप बताइए कि इस चित्र में बच्चा क्या कर रहा है? हंस रहा है। तो यहाँ पर क्रिया शब्द क्या होगा? हंसना। अगले चित्र में क्रिया शब्द है दौड़ना, नाचना, खाना, गाना, सोना, पढ़ना, खेलना, रोना। तो बच्चों, आपने देखा कि प्रत्येक चित्र में कुछ ना कुछ कार्य हो रहा है। तो काम का होना या काम का करना ही क्रिया है। हम दिन भर में कितनी क्रियाएं करते हैं। हम सुबह उठते हैं, ब्रश करते हैं, नहाते हैं, स्कूल जाते हैं, पढ़ते हैं, खाना खाते हैं, है ना? तो अब देखो कि दिन भर में हम कितनी सारी क्रियाएं करते हैं, कितने सारे काम करते हैं, है ना? तो बच्चों, जिन शब्दों से कार्य के करने या होने का पता चलता है उन्हें हम क्या कहते हैं? क्रिया। आपका गृह कार्य है आओ करें छः, आओ करें सात और आठ। आओ करें छः में आपको सही क्रिया शब्दों पर गोला लगाना है। आओ करें सात में आपको कोष्ठक में दी गई क्रियाओं का सही रूप से प्रयोग करके खाली स्थान में भरना है। और आओ करें आठ में आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, उन शब्दों का आपको सही क्रिया से मिलान करना है। तो बच्चों, आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।